भारत माता की, भारत माता की। आज कृषि की वर्तमान चुनौतियों, नीतियों और समाधान विषय पर आयोजित आज के कार्यक्रम में छत्तीसगढ़ के कृषि मंत्री आदरणीय रामविचार नेताम जी, जागरण न्यू मीडिया के सीईओ श्री भरत गुप्ता जी, जागरण के editor in chief Shri Rajesh Upadhyay ji, Jagran के डिजिटल संपादक श्री कमलेश रघुवंशी जी, यहाँ पर उपस्थित हमारी यमकेश्वर की विधायक रेणु बिष्ट जी, मेरे साथ आए हुए हमारे एमडी विनय जी और हमारे एक किसान और किसान नेता भी कहूँगा संजय थपलियाल जी, उपस्थित मातृशक्ति सम्मानित बंधु, मुझे इस बात की प्रसन्नता है कि जागरण न्यू मीडिया द्वारा कृषि की वर्तमान चुनौतियों, नीतियों और समाधान विषय पर इस कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। इस अवसर पर मैं देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, जिन्होंने तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने के बाद सबसे पहले किसी पत्रावली पर साइन किया था तो किसान सम्मान निधि की थी, बीस हजार करोड़ रुपया उसमें रिलीज किया था, मैं उनका आभार व्यक्त करता हूं। मैं अपने कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान जी का भी धन्यवाद ज्ञापित करता हूं, जिसके कुशल निर्देशन नेतृत्व में भारतवर्ष के साथ-साथ उत्तराखंड राज्य में भी कृषि एवं औद्यानिक फसलों को बढ़ावा देने हुए, देते हुए कृषकों की आर्थिकी सुदृढ़ करने हेतु निरंतर प्रयास किया जा रहा है। आज के इस अवसर पर मैं अपने युवा एवं यशस्वी मुख्यमंत्री श्री पुष्कर सिंह धामी जी का भी हार्दिक धन्यवाद ज्ञापित करता हूं, जिनके निर्देशन में उत्तराखंड राज्य में कृषि और औद्यानिक का समग्र विकास करते हुए काश्तकारों की आय में गुणात्मक वृद्धि के लिए महत्वपूर्ण कार्यक्रम संचालित किए जा रहे हैं। उत्तराखंड राज्य की भौगोलिक परिस्थितियां एवं कृषि जलवायु विभिन्न कृषि एवं औद्यानिक फसलों यथाफल सब्जी, मसाला, फूल, मशरूम का शहद उत्पादन हेतु अत्यधिक अनुकूल है।
परंतु प्रदेश में कृषि औद्यानिकी के समग्र विकास में विभिन्न चुनौतियों जैसे पर्वतीय क्षेत्रों में छोटी बिखरी जोत, क्योंकि हमारे यहाँ पहाड़ में अगर आप गए होंगे पहाड़ी क्षेत्रों में एक खेत यहाँ होता है, एक खेत यहाँ होता है, तीसरा खेत वहाँ होता है, जिससे किसान को खेती करने में परेशानी होती है। दूसरा, जंगली जानवरों द्वारा जो नुकसान आदि का सामना किसान को करना पड़ता है, कृषकों के हित एवं उनकी आय को दोगुनी करने के उद्देश्य से सरकार ने स्टेट मिलेट मिशन, प्राकृतिक खेती, कृषि यंत्रीकरण, जीआई टैग, सूक्ष्म सिंचाई प्रणाली, कृषि ड्रोन जैसे अहम योजनाओं का क्रियान्वयन प्रदेश सरकार के द्वारा किया जा रहा है। अभी तक 28 ड्रोन हम वितरित कर चुके हैं। स्टेट मिलेट मिशन में माननीय मुख्यमंत्री जी ने तिहत्तर करोड़ रुपए की व्यवस्था इसमें की है। और जहां अन्य फसलों के बीज में हम 50 परसेंट की सब्सिडी देते हैं, मिलेट्स में हम 30 परसेंट की सब्सिडी अलग से देते हैं, 80 परसेंट सब्सिडी किसान को मिल रही है। और किसानों की मांग को और अधिक पैदावार को ध्यान में रखते हुए हमारे उत्तराखंड में क्लस्टर खेती को बढ़ावा दिया जा रहा है। विभिन्न योजनाओं के अंतर्गत 264 कृषक उत्पादक संगठन एफपीओ को गठन किया जा चुका है। जैविक कृषि के क्षेत्र में प्रदेश सरकार को उत्कृष्ट उत्कृष्ट कार्य करने के लिए कई बार जैविक इंडिया अवार्ड प्राप्त हुआ है। इसके लिए मैं अपने सभी अधिकारियों को शुभकामनाएं देता हूं, बधाई देता हूं। और मिलेट सेक्टर में बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए राज्य को आईआईएमआर हैदराबाद द्वारा पुरस्कृत किया गया है। जब वहां पर मिलेट टेस्टिंग की गई, हमारा उत्तराखंड का मिलेट सबसे बेहतर पाया गया। और मैं सबसे पहले तो प्रधानमंत्री जी का आभार व्यक्त करना चाहता हूं। मिलेट्स जिसको श्री अन्न का नाम दिया गया मोदी जी द्वारा, और मुझे याद है 2023 में जब इंटरनेशनल मिलेट्स घोषित किया गया था और पूसा में उसकी शुरुआत माननीय नरेंद्र मोदी जी ने की थी। एक सौ बासठ देश के डेलीगेट्स वहां पर थे। प्रदेश का कृषि मंत्री होने के नाते मुझे इसमें प्रतिभाग करने का मौका मिला।
और आज श्री अन्न जो कि हमारी परंपरा, जो पारंपरिक खेती है उसमें है। मुझे याद है हमारा नवोदित राज्य, जब हम राज्य की लड़ाई को लड़ रहे थे तो हम एक नारा लगाया करते थे कि हम कोदा जोंगरा खाएंगे, उत्तराखंड राज्य बनाएंगे। क्योंकि हमसे कहा जाता है कि ये जो कोदा जोंगरा खाने वाले लोग हैं, और यही कोदा जोंगरा, यही मिलेट्स आज अमीरों की थाली का भोजन बन गया। जब हम डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर सबसे पहले कहता है कि गेहूं खाना छोड़ दो, इसमें कार्बोहाइड्रेट होता है। जो व्यक्ति मडुआ खाएगा उसको कभी शुगर नहीं होगी। जो चौलाई खाएगा उसके घुटने में कभी दर्द नहीं होगा। आज मैं कृषि भवन में एक कार्य में एक प्रहलाद जोशी जी से मिलने गया था, तो मुझे पता लगा यहाँ पर एक कैंटीन है। और जब मैं वहाँ खाना खाने गया तो हमारे यहाँ तो क्या ज्वार नहीं होता, ज्वार की रोटी वहाँ पर थी। तो मैंने कहा भाई कोई मिलेट्स का कुछ है? कहने लगे ज्वार की रोटी है। तो आज जो मिलेट्स कभी गरीबों की थाली का भोजन हुआ करता था, आज वो अमीरों की थाली का भोजन हो गया। अभी पिछले वर्ष हमने ललित ग्रुप के साथ एक टाई अप किया, उसके जितनी होटल्स यहाँ पर और बाहर हैं, हमारे उत्तराखंड के मिलेट्स उसकी मेन्यू में शामिल हुए हैं और इसका प्रचार प्रसार उसके माध्यम से हो रहा है। और हमारे सरकार ने मिलेट मिशन के अधीन प्रत्येक राशन कार्ड में एक किलो मडुआ वितरण किया जा रहा है। पिछले वर्ष किसानों से लगभग बीस हजार क्विंटल मडुआ न्यूनतम समर्थन मूल्य एमएसपी पर खरीदा गया और इसका न्यूनतम मूल्य जो पहले अड़तीस रुपये छियालीस पैसे था, सबसे ज़्यादा अगर किसी फसल का है तो बयालीस रुपये नब्बे पैसे इस मडुए का है। इसके लिए मैं प्रधानमंत्री जी का, भारत सरकार का हार्दिक आभार व्यक्त करता हूं। और हमारी सरकार ने एक काम और किया। उत्तराखंड में अधिकतर छोटे व गरीब किसान होते हैं, वो साहूकार से पैसा उधार लेते थे और साहूकार मनमाने दामों पर बाईस रुपये पच्चीस रुपया मडुआ खरीद कर आगे महंगे दामों पर बेचता था। हमने ये सुनिश्चित किया है, हमने कहा, क्योंकि ग्राम विकास विभाग ये मेरे पास है, हमने कहा कि किसान को उसके उत्पाद का सही दाम मिले, एमएसपी पर उसकी खरीद हो। हमने कहा कि हमारे समूह की बहनें किसान से उसके घर में जाकर मडुआ खरीदेंगी, एमएसपी पर खरीदेंगी। उसके दो फायदे होंगे। जहां किसान को उसके उत्पाद का सही दाम मिलेगा, वहीं तीन रुपए किलो इंसेंटिव हम उस समूह की बहन बेटी को दे रहे हैं। और जो हमारा मोदी सरकार का संकल्प है कि हम तीन करोड़ बहनों को लखपति दीदी बनाएंगे, और हमारी प्रदेश की सरकार ने भी संकल्प लिया है कि 2025 में जब हमारा राज्य 25 साल का होगा, हम डेढ़ लाख बहनों को लखपति दीदी बनाएंगे। अभी तक तिरानवे हजार लखपति दीदी हम बना चुके हैं। उस दिशा में भी एक सार्थक कदम होगा। ये काम हमारी सरकार कर रही है। उत्तराखंड में, उत्तराखंड की इकोनॉमी में कृषि राज्य की अर्थव्यवस्था का एक अहम हिस्सा है। यहाँ पर सत्तर फीसदी से ज़्यादा आबादी के लिए कृषि ही आजीविका का मुख्य जरिया है। उत्तराखंड में लगभग आठ लाख हेक्टेयर खेती योग्य जमीन है। राज्य के भौगोलिक क्षेत्र का जो सोलह फीसदी है। प्रदेश में जैविक खेती के तहत 2.30 लाख हेक्टेयर आच्छादित किया जा चुका है, जो प्रदेश की कुल कृषि क्षेत्रफल का अड़तीस प्रतिशत है। और हमारी सरकार का संकल्प है कि 2025 तक हम इसको 50 प्रतिशत तक लेकर जाएंगे। उत्तराखंड में उगाई जाने वाली प्रमुख फसलों में चावल, गेहूं, गन्ना, मक्का, सोयाबीन, दालें, तिलहन और कई फल और सब्जियां शामिल हैं। हमारी सरकार कृषि विभाग के माध्यम से दलहन और तिलहन के क्षेत्र में उत्पादन और उत्पादकता बढ़ाने, कृषि योग्य बंजर जमीन की उपलब्धता सुनिश्चित करने और बारिश के पानी को संचित करने जैसी कई युक्तियों को किसानों को सहयोग करती है। और गोविंद बल्लभ पंत कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय कभी जो एशिया का नंबर एक विश्वविद्यालय हुआ करता था, हरित क्रांति का जो जनक है, वो भी हमारे उत्तराखंड में है। और पंतनगर एवं कृषि विज्ञान केंद्रों के माध्यम से भी किसानों को कृषिकरण की जानकारी उपलब्ध कराई जाती है। प्रदेश के स्थानीय फसलों को विशिष्ट पहचान दिलाने के लिए राज्य के 25 उत्पादों को जीआई टैग प्रदान किया जा चुका है, जिसमें हमारा लाल धान, बेड़ीनाग की चाय, गहत, मंडुआ, झंगोरा, बुरांस जूस, काला भट्ट, चौलाई, मास्क, माल्टा इत्यादि हैं।
और मैं माननीय प्रधानमंत्री द्वारा मातृशक्ति को आर्थिक रूप से सुदृढ़ करने तथा उन्हें आत्मनिर्भर बनाने के उद्देश्य से चलाई गई योजना नमो ड्रोन दीदी कार्यक्रम के तहत 28 ड्रोन वितरित किए जा चुके हैं। सेब के उत्पादन की दृष्टि से जम्मू कश्मीर व हिमाचल प्रदेश के बाद उत्तराखंड का तीसरा स्थान है। हमारी सरकार ने सेब की अति सघन बागवानी योजना प्रारंभ की है, जिसके तहत बागवानों को 60 प्रतिशत अनुदान दिया जा रहा है। इस योजना के अंतर्गत लगभग 800 करोड़ की लागत से 500 हेक्टेयर क्षेत्र पर आच्छादित कर 50,000 लोगों को रोजगार उपलब्ध कराए जाने का संकल्प हमारी सरकार ने लिया है। पिछले वर्ष 211 एकड़ में सेब के अति सघन बागवानों की स्थापना की गई है। नाबार्ड के सहयोग से सब्जी एवं फूलों की खेती के लिए 80 प्रतिशत अनुदान पर क्लस्टर में छोटे पॉली हाउस स्थापित किए जाने के लिए रुपए लगभग 300 करोड़ का प्रस्ताव स्वीकृत किया गया है। सरकार इस पर प्राथमिकता पर कार्य कर रही है। कीवी का उत्पाद राज्य में उच्च मूल्य वाली फसलों को बढ़ावा देने के लिए मुख्यमंत्री राज्य कृषि विकास योजना के अंतर्गत लगभग साढ़े सोलह करोड़ कीवी हित योजना स्वीकृत की गई है। बागवानी के समग्र विकास के लिए जायका के तहत उत्तराखंड एकीकृत उद्यानिक विकास परियोजना के रूप में उद्यान विभाग के अंतर्गत 526 करोड़ की बाह्य सहायता जायका परियोजना स्वीकृत कराई गई है, जिसका में अभी शुरुआत में हम जनपद टिहरी, उत्तरकाशी, नैनीताल एवं पिथौरागढ़ में किया जाएगा। और आज जो हम एप्पल की बात करते हैं, जो हमारा एक एप्पल की बेल्ट है, सबसे ज़्यादा हमारा बेल्ट उत्तरकाशी जो हमारी बेल्ट है उसमें वहाँ पर होता है। और आपने अगर सुना हुआ है हर्षिल एक जगह आना आपने सुना होगा, और हमने अलग से व्यवस्था की है कि हर्षिल के सेब के लिए अलग पेटी बनाई जाए। आज हर्षिल का सेब, उसकी क्वालिटी इतनी बढ़िया है, वो कश्मीर के सेब को भी फेल करती है। मुझे याद है एक बार मैं हर्षिल का सेब लेकर जब एक केंद्रीय मंत्री जी के यहाँ पर गया और उन्हें उन्हें वो सेब दिया, तो मुझसे कहने के जोशी जी ये सेब कहाँ का है? जब मैंने बताया कि उत्तराखंड के हर्षिल में ये सेब होता है, वो आश्चर्यचकित है कि क्या ऐसा सेब भी हमारे यहाँ होता है। तो हमारी सरकार लगातार एप्पल के क्षेत्र में उसको प्रोत्साहन देने का काम कर रही है। इसीलिए हमने हरसिल के क्षेत्र के लिए अलग से पेटियों का, क्योंकि अगर आपने देखा होगा हिमाचल का सेब हिमाचल की पेटी के नाम से ही और अगर मार्केट में आता है उसे पता लगता है कि हिमाचल की पेटी है, तो वैसे ही उसके दाम ज़्यादा हो जाते हैं। और हमारा पूरा प्रयास है कि हरसिल के सेब की हम मार्केटिंग करेंगे और अलग से, जैसा कि मैंने उसकी क्वालिटी इतनी अच्छी है, उसका अधिक दाम हमारे को मिलेगा। और आज जितना कृषि की चिंता करते हुए इन विषयों पर जो इस सुंदर आयोजन जागरण द्वारा यहाँ पर किया गया, इससे और कई प्रदेशों के कृषि मंत्री जी यहाँ पर आए हैं, इससे भारतवर्ष के साथ साथ उत्तराखंड राज्य के भी कृषक प्रेरित होंगे तथा अपनी सरकार द्वारा संचालित योजनाओं का लाभ प्राप्त कर अपनी आर्थिक सुदृढ़ करने के साथ साथ देश के विकास में अपनी भूमिका प्रदान करेंगे। मुझे तो बचपन की, पता नहीं आप लोगों ने पढ़ा नहीं, नहीं पढ़ा, जो हम छोटे थे किताब में पढ़ा करते थे, उत्तम खेती मध्यम बान निश्चित चाकरी भीख निदान। शायद किसी ने पढ़ा कि नहीं पढ़ा? खेती को सबसे उत्तम माना गया था। और आज मैं देख रहा हूं कि लौटकर सब लोग फिर खेती की ओर आ रहे हैं। मुझे एक घटना याद आती है, मैं जब महामहिम राष्ट्रपति जी के साथ पंतनगर डिस्ट्रिक्ट में दीक्षांत समारोह में हम बच्चों को गोल्ड मेडल, सिल्वर मेडल वितरित कर रहे थे, तो अधिकतर मैंने देखा जो गोल्ड मेडल हासिल कर रही थी हमारी बेटियां थी, क्योंकि आज हमारी बेटियां हर क्षेत्र में आगे बढ़ रही हैं। आज फाइटर जेट हमारी बेटियां उड़ा रही हैं, रेगुलर आर्मी में हमारी बेटियां जा रही हैं। और जब मैं, मैंने उन बेटियों से कुछ बेटियों से मैंने पूछा, बेटा आप डिग्री लेने के बाद आप क्या काम करोगे, क्या नौकरी करोगे? उन्होंने कहा नहीं सर, हम अपने गांव में जाएंगे और जब हमने सीखा है उसको धरातल पर हम लाएंगे। ये आने वाले भारत के लिए एक बहुत अच्छा संदेश है। मुझे याद है एक समय वो था, पुराने लोगों को अगर ध्यान होगा, मंत्री जी को ध्यान होगा, हमारे भारत में खाने के लिए अन्न नहीं होता था। और जब एक बार अमेरिका से गेहूं मंगाया गया इस प्रकार का गेहूं भारत को भेजा गया जिसको जानवर भी नहीं खाते थे। एक समय वो स्थिति थी और आज 10 साल के मोदी जी के कार्यकाल में कृषि के क्षेत्र में जो अभूतपूर्व काम किए हैं, आज 70 से अधिक देशों को अन्न निर्यात करने का काम हमारा भारत कर रहा है। अंत में मैं इस कार्यक्रम को सफल आयोजन हेतु आयोजनकर्ताओं, भारत सरकार एवं प्रतिभागी राज्य सरकारों, तभी किसान भाइयों को बधाई देता हूं, धन्यवाद देता हूं। और इस Agri panchayat पर जागरण के न्यूज़ मीडिया के सीईओ भरत गुप्ता जी और उनकी पूरी टीम को बधाई देता हूं। और माननीय कृषि मंत्री रामविचार नेताम जी का विशेष आभार करता हूं। मैं थोड़ा लेट हुआ, मुझे जल्दी आता तो मुझे आपको सुनने का मौका मिलता। आप चिंता मत कीजिए, बहुत जल्दी आपको मैं उत्तराखंड बुलाने वाला हूं। आपके अनुभव को हम साझा करेंगे और आप और हम मिलकर जो मोदी जी का सपना है, देखिए छत्तीसगढ़ तो रिच, बड़ा रिच स्टेट है, बहुत कुछ आपके यहाँ है। हमारे यहाँ तो कुछ है ही नहीं, हमारे यहाँ तो आपदा है, साल में चार महीने हमारे यहाँ आपदा है। अभी हम लगातार आपदा से जूझ रहे हैं, दस हजार करोड़ रुपये खर्च करते हैं, अगली बार फिर आपदा आती है, फिर मट्टियाँ मिल जाते हैं। तो शीघ्र मैं आपको बुलाऊंगा, आपके अनुभव को हम साझा करेंगे। और एक बार इस सुंदर आयोजन के लिए जागरण परिवार को शुभकामनाएं देते हुए, बधाई देते आप सब लोगों का बहुत ही आभार, अभिनंदन। जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।